मादवी अंकित सचान वेलकम तो माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट वेज्ट आर्ट फ्रेंड्स फोर मोर रेशिपीस फोर मोर टेस्ट फोर मोर वीडियोस सब्सक्राइब किजे हमारे चैनल को और स्वस्थ रहने के लिए इट हल्दी बी हल्दी लेट्स स्टार्ट चलिये, आज हम बनाते हैं मूली के कोफते, एक प्याज, अद्रप, थुड़ी सी लेस्वन और थ्री ग्रीन चिली, उनको ग्राइंड कर लेंगे और एक पेस्ट बना लेंगे, दो टोमेटोस भी हम ग्राइंड कर लेंगे, इसमें हाफ स्पून रेड चिली पॉडर और हाफ स्पून सॉल डालके, थोड़ा सा पानी डालके इसको अच्छे से हम इस बेसन को मिक्स करेंगे, जितना ज्यादा आप इस बेसन को हाथ से चलाएंगे या स्पून से तो यह कॉफते बनेंगे, तू से त्री मूली लेंगे और उनको कदूकस कर लेंगे, देखे में मूली कसली है, और एक बावल मूली हो गई थी हमारी, और हमने यह मिक्स कर लिए है मूली इसमें, औल गरम करिये, और कोफते बना लेजिए, पकॉड़ी टैप के, यह देखे, और इनको ब्राउन होने तक डी फ्राइ कीचिए। मुली बहुत ही हेल्थ के लिए अच्छी होती है। सबसे ज़्यादा फाइबर होता है इसमें और डाइजिशन के लिए भी अच्छी रहती है। आप इसे किसी भी रूप में खा सकते हो। कोफते के लिए पकोड़ी रेड़ी हो गई है। निकाल लीजिए। इसी तरह से सारे बना लीजिए। थोड़ा सा 2-3 स्पून ओयल लीजिए पैन में और जीरा डाले। टू-3 रेड़ चिली और ये गरम मसाला हैं। सारे खड़े गरम मसाली हैं। जिसमें मैंने 2 एलाइची हैं। और काली मिर्च हैं। और एक प्याज हैं। कटा हुआ। और ये जो हमने पेस्ट कनाया था लैसुन अद्रक का और प्याज का ये वो डाल दिया है। खड़े मसालों में आप दाल चिनी भी लीजें। और सारे खड़े मसालों को मैंने क्रश कर लिया था। 1 spoon धन्या पॉडर, 1-2 spoon हल्दी पॉडर, और थोड़ा सा गरम मसाला, 1-4 spoon या 1-2 spoon ले सकते हो, अगर आप ज्यादा मसाला नहीं खाते हो, तो आप गरम मसाला मत यूज़ कीचे, जो पिसा हुआ डाला है, इसको थोड़ा सा फ्राय कीज़े, जब ओल फुनने लगे, तब इसम क्या हुआ था टमाटर, तो वो डाल दीज़े, और इसे पुड़ा सा पकने दीज़े, 2-3 मिनट्स, और ये ते खे, पकने लगा है, अब इसमें हम, पानी डालेंगे, आप ग्रेवी गाड़ी रखना चाहते हो, टू कप मैंने पानी डाला है, इसमें, क्योंकि जो कोफते है है, मुली के जो पॉड़ी है, वो भी इसको सोप करेंगे वाटर को, ग्रेवी को, आप उसके अक्रड़िंग, पानी रखे, इसको पकने दीज़े, इस ग्रेवी को, जब ये ग्रेवी बॉयल होने लगेगी, ता इसमें इसमें सॉल्ट डाले, और इसको पकने दीज़े, आपको लगे हमारी ग्रेवी पक गई है तब इसमें सारे पकोड़ी जो है मूली के वो डाल दीजे और इसको 5 मिनट्स 5 तो 10 मिनट्स पका लीजे तेखिया अलमोस्ट हमारे रेडी हो गया है गैस बन कर दी और इनको निकाल लीजे सब करते हैं मूली के कोफते रेडी हो गया है हरी धन्या सेस को हमने गार्निश किया है यह देखने में जितने ही डिलिशिस सुन्दर दिख रहे हैं खाने में भी उतने ही है एक बार आप जरू ट्राइ कीजेगा और आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो कीजिए लाइक कीजिए और कमेंट करके हमें जरूर बताइए कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी है थैंक्यू थैंक्स फॉर वाचिंग बबाई